जेश्री कृष्णा राधे राधे आई ये सुनते हैं अनत्चतुर्दशी या सत्विच्छा की यह कहानी अनत्चतुर्दशी का पर्व भाद्र पर शुक्रत्चतुर्दशी को मनाया जाता है इसमें भगवान अनन्द की पूजा की जाती है इसमें ब्रत का शंकल्प लेकर अनन्त सुत्र बाधा जाता है कहा जाता है कि इसको धारण करने से संकटों का ना सोता है साथी ब्यती की जीवन सुक्षमेधी से भग जाता है अनन्त चतुर्दशी का पर्व भादर पर शुक्त चतुर्दशी को मनाया जाता है इस दिर भगवान विश्रू के अनन्त रूप की पूजा की जाती है इसमें ब्रत का संकल्प लेकर अनन्त सुत्र बाधा जाता है माना जाता है कि इसको धारण करने से संकटों का नाश होता है इस दिन भगवान विश्णू के भग पूरे दिन का उपवाश रखते हैं और पूजा की दवरान पवित्र धागा बानते हैं भगवान गरेश का विशर्जन भी इसी दिन किया जाता है अनन्द चतूर दशी के दिन गरेशी का विशर्जन किया जाता है अनन्द चतूर दशी पूजन भी थी इस दिन प्रातह काल उठकर अश्नान करें और शाप सुठ्रे वस्त्र धारण करें पूजासल को शाफ करें और उसकी बाद गंगा चल का छिर्काव करें फिर पूजास्थल पर भगवान विश्रू की प्रतिमा या चित्र अस्थापित करें। भगवान विश्रू को अच्छर, फूल, धूब, दीव, नैवेर, इत्र, चंदन और अन्य चीजे अर्पित करें। इस दिन भगवान विश्रू की आर्ती करें और उनके मंत्रों का जाप जरूर करें। अन्त में भगवान विश्रू को अनन्द सुत्र अद्वित करें। अनर्चतुर्शी भगवान नारायर के पूजन का पर्व है। इस दिन ही भगवान विश्रू ने 14 लोकों यानि तल, अतल, वितल, सुतल, तलातल, रसातल, पाताल, भूभुवश्व, जन, तब, शत्य, मह की रचना की थी। इस दिन ही गड़ेश जी को विसर्जित करते हैं, जिन लोगों के रोग ठीक नहीं हो रहे हैं, उन लोगों को ए ब्रत रखना चाहिए। परिवार में कोई भी इस ब्रत को रख सकता है। चाहे पती के लिए पत्नी, पत्नी के लिए पत्ती, पिता के लिए पुत्र यह ब्र रख सकते हैं कुछ समय में हैं आप लोन मुक्त हो जाएंगे अगर किसी के घर में क्लीश चल रहा है तो उन लोगों को अनंच चतुर्दशी के वहवाश के बार जायफर अपने हाथ से भगवान विश्रू को अरपड करना चाहिए उसके बार उसे जल्म प्रवाहित का पीपल के पेर के नीचे रखने से घर का कले समाप्त हो जाएगा आई ये सुनते हैं अनंच चतुर्दशी की कथा महाभारत की कथा के अंसा कौरों ने छल से जुए में पांड़ों को हरा दिया था इसके बार पांड़ों को अपना राजपार द्याकर बनबास जाना पड़ा इस द एक दिन भगवान श्री कृष्ण पांड़ों से मिलने वन्मे पधारे भगवान श्री कृष्ण को देख कर इवधिस्ठिर ने कहा कि हे मधुसूदर हमें इस पीरा से निकालने का और दोबारा राजपाट प्राप्त करने का उपार बताएँ इवधिस्ठिर की बात सुनकर भगवान ने कहा आप सभी भाई पतिदनी समेट भाद्र सुक्रत शतूर्दशी का ब्रत रखें और अनंध भगवान की पूजा करें इस पर उधिष्ठी ने कहा कि अनंध भगवान कौन है इनके बारे में हमें बताएं इसके उतर में स्री क्रिष्ठी ने कहा कि यह भगवान विश्रू के ही रूप है चातूर माश में भगवान विश्रू शीषनाप की सैया पर अनंध सयन में रहते हैं अनन्द भगवान ने ही वामन नवतार में दोपग में ही तीनों लोकों को नाप लिया था इनके ना तो आधिका पता है ना अन्द का इसलिए ये अनन्द कहलाते हैं अतह इनके पूजन से आपके सभी कष्ट समाप्त हो जाएंगे इसके बाद इधिष्ठी ने परिवार सहित यह ब्रत किया और पुनह उन्हें हस्तिनापूर का राजपार मिल गया अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसी लाइक करें कमेंड करें, शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन ओल पर सिट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसी पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद